Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR CLASSES. आज हम स्टार्ट करेंगे Class-6 का Biology का चैप्टर Circulatory system. अब ये Circulatory system भी हमारी बॉडी का एक ऐसा सिस्टम है जो कि स्पेसिफिक वर्क के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। जैसे हम लोगों ने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा था, वो डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा, वह रेस्पिरेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। और Circulatory system बॉडी में हर तरह का ट्रांसपोर्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, ये किन किन कंटेंट से मिलकर बना होता है, मीन्स इसको कौन कौन से ऑर्गन मिलकर फॉर्म करते हैं और ये किस तरह से वर्क करता है, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे। और यहाँ पर ह्यूमन के Circulatory system की बात की गई है। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे हमारी बॉडी में किन किन चीज़ों का ट्रांसपोर्ट होता है। ठीक है, तो जैसे ट्रांसपोर्ट क्या है, एक कॉमन वर्ड है जो हम लोग डेली लाइफ में सुनते हैं। तो क्या होता है, फैक्ट्री में कोई सामान बना और वहाँ से ट्रांसफ़र होके कहीं ना कहीं वो जाता है। ठीक है, तो बॉडी में भी हमारे कहीं एक जगह सामान बनता है और उसके बाद वो बॉडी के हर एक पार्ट में ट्रांसपोर्ट किया जाता है। ठीक है, और किसके थ्रू किया जाता है, तो Circulatory system एक पूरा वर्क करता है हमारी बॉडी में, जिससे हमारा ट्रांसपोर्ट होता है। ठीक है, अब किन किन चीज़ों का हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत हुई, तो देखो हम लोग रेस्पिरेशन करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। ठीक है, तो वो गैसियस एक्सचेंज का काम भी ट्रांसपोर्ट के थ्रू होता है। ठीक, बेस हमने ऑक्सीजन ली, लंग्स के पास गई, अब लंग्स के पास तो पूरी बॉडी में जानी है ना, बॉडी के हर एक टिश्यू में ऑक्सीजन को जाना है, तो वो काम भी Circulatory system करता है। न्यूट्रिशन, जो हम लोग फूड लेते हैं उसको डाइजेस्ट करते हैं, उससे जो न्यूट्रिशन निकलता है जो हमारे इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होकर पूरी बॉडी में भेज दिया जाता है, ये भी काम Circulatory system करता है। ठीक है, हार्मोन जो पर्टिकुलर कहीं एक जगह से रिलीज़ होते हैं और पूरी बॉडी में उनको जाना होता है। ठीक है, तो वो भी काम Circulatory system के थ्रू होता है। ठीक, वेस्ट प्रोडक्ट, जो हमारी बॉडी में जितने भी वेस्ट और टॉक्सिक प्रोडक्ट हैं उनको भी आउट करना होता है बॉडी से, तो वो भी काम क्या होता है, Circulatory system के थ्रू होता है। तो इन सब चीज़ों का ट्रांसपोर्ट हमारी बॉडी में भी बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, अब ये Circulatory system किन किन कंपोनेंट से मिलकर बने होते हैं, तो मेनली थ्री कंपोनेंट होते हैं इसके। एक तो होता है Blood, दूसरा होता है Heart, तीसरा होता है Blood vessel. ठीक है, अब देखो Blood क्या है। Blood क्या करता है, हमारी बॉडी में पूरी बॉडी के एक एक पार्ट में रन करता रहता है। ठीक है, तेज़ी से दौड़ता रहता है और ऑक्सीजन है, न्यूट्रिएंट है, उन सबको लेके जाता है, टिश्यू के पास पहुंचाता है। ठीक है, हार्मोन्स भी। और जो Blood जैसे जाता है तो जिस जगह से जाता है वो एक छोटी छोटी पतली पतली सी ट्यूब लगी होती है पूरी बॉडी में। यहाँ आप देख रहे हो, ये आपको ब्लू और रेड कलर की ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये पूरी ब्रांचेज हमारी बॉडी में फैली होती हैं जिसके अंदर Blood रन करता है और हर एक टिश्यू तक पहुँचता है। ठीक है, सेल टू सेल वो ट्रांसपोर्ट हो करता है। ठीक, अब Blood हो गया और Blood vessel क्या है, वही जो छोटी छोटी पतली पतली ट्यूब्स हैं उन्हीं को हम Blood vessels कहते हैं, जिसके अंदर Blood रन करता है। ठीक है, अब Heart क्या है, तो Heart एक तरीका, एक समझ लो जैसे हम लोग पानी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए या हाइट पे पहुंचाने के लिए किसका यूज़ करते हैं, एक मोटर का यूज़ करते हैं, ठीक। तो इसी तरह मोटर की तरह ही वर्क करता है हमारे अंदर का जो Heart है। ये क्या करता है, बहुत तेज़ी से Blood को पंप करता है, जिससे Blood पूरी बॉडी में एक प्रेशर के साथ पूरी बॉडी में रन करता रहता है, ठीक है। तो ये तीनों कंपोनेंट्स मिलकर एक Circulatory system बनाते हैं जो बहुत बढ़िया से वर्क करता है, ठीक है। तो एक एक चीज़ के बारे में जानेंगे कि Blood क्या करता है, Blood के अंदर जो जो चीज़ें होती हैं वो किस तरह से फंक्शन करती हैं, Heart की फंक्शनिंग जानेंगे, उसका स्ट्रक्चर जानेंगे और Blood vessels के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे Blood की। Blood क्या है? टू टाइप के कंटेंट से, कंपोनेंट से मिलकर बना होता है। एक होता है Blood प्लाज्मा, दूसरा होता है Blood कार्पसल्स। अब Blood प्लाज्मा क्या होता है, उसका बेस मटेरियल होता है जिसमें वो पूरे पार्टिकल्स या सेल्स पड़ी होती हैं, जिसका 55% पार्ट बनाता है और पेल येलो कलर का होता है। यहाँ आप देखो Blood को, तो इसमें येलो कलर का जो फ्लूइड दिख रहा है आपको, ये प्लाज्मा होता है, ठीक है। ये 90% वाटर से ही मिलकर बना होता है और पूरे पूरे Blood का 55% पार्ट बना देता है, ठीक है। इसके अलावा इसमें कुछ कार्पसल्स यानी छोटी छोटी सेल्स प्रेजेंट होती है पूरे इसी प्लाज्मा में, प्लाज्मा के अंदर ही, जिसमें से एक होती है रेड Blood कार्पसल्स, दूसरी होती है वाइट Blood कार्पसल्स, तीसरी होती है प्लेटलेट्स, ठीक। रेड Blood कार्पसल्स यानी आरबीसी की वजह से ही हमारा पूरा Blood रेड कलर का दिखाई देता है, ठीक है। और वाइट बीसी ये कलरलेस होती है और प्लेटलेट्स भी कलरलेस होती है या थोड़ा सा येलो कलर की होती है, ठीक है। तो इनके सबके बारे में हम लोग अलग-अलग देखेंगे, इनकी अलग-अलग फंक्शनिंग होती है, ये अलग-अलग ट्रांसपोर्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले बात करेंगे हम आरबीसी की। तो आरबीसी को हम इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं, नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। ये डिस्क शेप होता है, ये आप यहाँ पर देखो डिस्क शेप स्ट्रक्चर होगा, बीच से थोड़ा सा दबा हुआ और साइड साइड पे फूला हुआ, जैसे डोनट का शेप होता है, ठीक है। और ये इसका मेन फंक्शन क्या होता है, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक। मीन्स हम लोग रेस्पिरेशन करते हैं तो अंदर ऑक्सीजन लेके जाते हैं लंग तक, ये लंग्स के पास से रिसीव कर लेता है ऑक्सीजन को और बॉडी के हर एक पार्ट तक पहुंचाता है, ठीक है। तो Blood को, Blood क्या, Blood का जो आरबीसी है वो ऑक्सीजन को कैरी करता है। अब इसका रेड कलर क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर प्रेजेंट होता है हीमोग्लोबिन, एक तरह का पिगमेंट होता है जो हर एक Blood सेल के अंदर, आरबीसी के अंदर प्रेजेंट होता है और मेनली ऑक्सीजन को कैरी करने का काम यही करता है, ठीक है। इसीलिए ये रेड कलर का दिखाई देता है। और एक इंपॉर्टेंट बात, रेड बीसी के अंदर कभी भी न्यूक्लियस नहीं होता है। जैसे कि हम लोगों को पता है हर एक सेल के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, लेकिन रेड बीसी के अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, ओके। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब देखो वाइट ब्लड सेल, ठीक। अब इसमें हीमोग्लोबिन नहीं प्रेजेंट होता, इसलिए ये वाइट कलर का दिखाई देता है, ठीक है, कलरलेस होता है। इसका दूसरा नाम है ल्यूकोसाइट। जैसे हमने आरबीसी का बताया इरिथ्रोसाइट, वैसे ही इसका नाम है ल्यूकोसाइट। नाम ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट नाम से भी इसको पूछ सकते हैं, ठीक है। अब इसको हम सोल्जर्स ऑफ बॉडी भी कहते हैं, क्योंकि इसका एक मेन फंक्शन होता है हमारी बॉडी का इम्यूनिटी बनाता है। मीन्स बाहर का कोई जर्म या कोई बैक्टीरिया वायरस कुछ भी अटैक कर दे हमारी बॉडी में, तो ये क्या करेगा, अंदर से अपने आप के अपने नंबर्स को बढ़ाएगा, यानी सोल्जर्स की तरह वर्क करेगा बॉडी के और उनसे फाइट करेगा, ठीक है। जर्म्स को, जर्म्स के साथ फाइट करेगा और उनको डेथ कर देगा, ठीक है। इसके अलावा ये एक केमिकल रिलीज़ करता है जिसको हम कहते हैं एंटीबॉडीज़, ठीक है। ये भी हमें पता होना चाहिए। और हमारी बॉडी की पूरी इम्यूनिटी बनाने का काम यही डब्ल्यू बी सी सेल ही करते हैं, ठीक है। तो अब हम समझ गए ये एक तरीके फाइटर की तरह वर्क करते हैं। ये देखो, ये फाइटर की तरह वर्क करते हैं और जर्म को मार के भगा देते हैं। अब प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स क्या होती है, आप लोगों ने जनरली सुना होगा प्लेटलेट्स वर्ड जब किसी को डेंगू फीवर हो जाता है तो उस टाइम पीरियड पे डॉक्टर कहते हैं कि इनका प्लेटलेट्स काउंट बहुत कम आया है, तो उस टाइम पे आपने प्लेटलेट्स के बारे में सुना होगा, ठीक। अगर हमारी बॉडी में प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं तो इम्यून सिस्टम बहुत तेज़ी से घट जाता है और बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। इनका दूसरा नाम होता है थ्रोम्बोसाइट्स, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है, जो अदर नेम है सबके, डब्ल्यू बी सी का इरिथ्रोसाइट, सॉरी आरबीसी का इरिथ्रोसाइट, डब्ल्यूबीसी का ल्यूकोसाइट और प्लेटलेट्स का थ्रोम्बोसाइट, ठीक है। ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। ये स्मॉलेस्ट साइज की होती हैं, मतलब आरबीसी और डब्ल्यूबीसी से छोटी होती हैं, ठीक है। और ये सेल है प्लेटलेट्स की, आप देख रहे हो यहाँ पर इस तरह के इसमें फाइबर्स लगे होते हैं साइड साइड में, जो क्या काम करते हैं, इनका मेन इंपॉर्टेंट वर्क होता है जब कभी हमारी बॉडी में कोई कट लग जाता है तो ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, Blood तेज़ी से फ्लो करने लगता है बाहर के लिए। तब आप लोग थोड़ी देर में देखोगे उसी जगह पर जहाँ पर कट लगा था एक थक्का जैसा जम जाता है ब्राउन कलर का, हल्का रेड, डार्क रेड या ब्राउनिश कलर का आपको सूखा सूखा सा वहाँ पर लगेगा, ठीक है। तो वो जो स्ट्रक्चर फॉर्म होता है वो प्लेटलेट्स की वजह से होता है। इस प्रोसेस को हम कहते हैं Blood की क्लॉटिंग या क्लॉटिंग ऑफ Blood. यहाँ पर क्या होता है, जहाँ पर जिस जगह पर इंजरी होती है उसी जगह पर जब Blood फ्लो हो रहा होता है तो तेज़ी से यहाँ पर प्लेटलेट्स वहाँ पर बढ़ने लगती हैं और इस तरह से एक जाल बना लेती हैं, मतलब ये अपने फाइबर्स को बढ़ा बढ़ा के एक नेट का फॉर्म कर लेती हैं, जिससे उस जगह से निकलने वाला Blood रुक जाता है और Blood का लॉस वहाँ पर ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट वर्क है। अगर एक बार प्लेटलेट्स ख़त्म हो जाए या फिर बहुत कम हो जाए बॉडी में तो इंसान का जीना बहुत मुश्किल है, क्योंकि उसको इंटरनल ब्लीडिंग स्टार्ट हो सकती है और वो मर सकता है, ठीक है। तो ये हो गया प्लेटलेट्स। अब देखो हम पढ़ चुके आरबीसी पढ़ चुके, डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी जान चुके और प्लेटलेट्स जान चुके, ठीक है। यानी हमें पता चल गया कि Blood कैसा होता है, उसके अंदर की जो सेल प्रेजेंट होती हैं वो अलग-अलग कैसे वर्क करती हैं, ठीक है। लेकिन इनके कॉमन सबके फंक्शन हमें जानना जरूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो आरबीसी होता है, सबके फंक्शन बस आपको इसमें राइट डाउन करना है। तो क्या करना है, आरबीसी क्या करता है, वाइट ब्लड सेल को, सॉरी रेड ब्लड सेल क्या करता है, ऑक्सीजन को कैरी करता है। अब देखो जो रेड ब्लड सेल होता है उसके अंदर हमने बताया हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है, तो इसके अंदर हीमोग्लोबिन पिगमेंट जो प्रेजेंट होता है, यही हर एक हीमोग्लोबिन पिगमेंट फोर फोर ऑक्सीजन को कैरी करता है और हर जगह उसको पहुंचाता रहता है, ठीक है। अब Blood क्लॉटिंग से प्रिवेंट करता है, Blood क्लॉटिंग हो जाती है जिसकी वजह से, अ, Blood का लॉस नहीं होता, Blood का ये भी फंक्शन है। तीसरी बात एंटीबॉडीज़ रिलीज़ करता है। वाइट बीसी क्या करते हैं, हमारे एंटीबॉडीज़ रिलीज़ करते हैं, तो बाहर के जर्म से हमारी सुरक्षा होती है, ठीक है। और अब क्या करते हैं, बॉडी में जितना भी टॉक्सिक मटेरियल होता है तो Blood ले जाके उसको किडनी तक पहुंचाते हैं। अब किडनी क्या करती है, उसमें फिल्टर करती है और फिल्टर करने के बाद जितना भी यूज़फुल कंटेंट होता है उसको फिर से आउट अपने अंदर रखती है, यानी बॉडी में भेज देती है, और जितना टॉक्सिक मटेरियल होता है उसको बॉडी से बाहर निकाल देती है। एज ए यूरिन जब पास करते हैं हम लोग तो उसी से टॉक्सिक मटेरियल सब बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो ये भी इसका एक इंपॉर्टेंट वर्क हो गया। बाकी ये हमारी बॉडी के टेम्परेचर को भी रेगुलेट करता है, ओके। जैसे बाहर बहुत गर्मी है, हमारा, हमें बहुत ठंड, सॉरी हमारा जो टेम्परेचर है वो तो एक एक्यूरेट होता है। कितना टेम्परेचर होता है ह्यूमन बॉडी का, 37 डिग्री तो डिग्री सी, तो उससे, अ, अगर बाहर ज़्यादा है और या फिर बाहर उससे कम है तो उस हिसाब से हमारी बॉडी को टेम्परेचर को मेंटेन करता है, ठीक है। तो ये सब Blood के फंक्शन होते हैं। अब नेक्स्ट, अब देखो Blood vessels क्या होती हैं। Blood हम समझ गए क्या होता है, उसकी सारी सेल्स के बारे में समझ गए। अब Blood vessels क्या होती हैं, ठीक। तो पूरी बॉडी में हमारे ट्यूब लाइक एक स्ट्रक्चर फैला होता है जिसके अंदर Blood रन करता है और जाते हुए वो, अ, सारे टिश्यूज़ को जो भी कंटेंट्स है वो देखे जाता है, ठीक है। तो Blood vessels थ्री टाइप की होती हैं। ये Blood vessels थ्री टाइप की होती है। एक होती है हमारी आर्टरी, दूसरी होती है वेन और तीसरी होती है कार्पसल्स। जो आर्टरी होती है, आर्टरी होती है वो क्या काम करती है, तो ये blood away from the heart, यानी कि Blood जो है Heart से निकालती है, Blood को Heart से निकालकर बॉडी में ले जाने का काम करती है आर्टरी, ओके। और वेन क्या करती है, blood back toward your heart, ठीक है। बॉडी से Blood को वापस लेके Heart तक कौन लाती है, वेन लाती है, ठीक है। कैपिलरी क्या करती है, तो स्मॉलेस्ट Blood vessels होती है, कनेक्ट आर्टरीज एंड वेन, यानी आर्टरी इधर से आर्टरी आ रही है हर एक टिश्यूज़ के पास और इधर से वेन जा रही है हर एक टिश्यूज़ के पास, तो बीच में कनेक्शन का काम कौन करता है, तो ये कैपिलरीज करती हैं, ठीक है। तो ये तीन टाइप की Blood vessels हमारी पूरी बॉडी में फैली होती हैं और Blood को सर्कुलेट करने में हेल्प करती हैं।
ठीक है। अब आर्टरीज़ के बारे में पहले हम जानते हैं, ठीक है। तो आर्टरी हमने क्या बताया, Heart से Blood को लेके दूर जाती हैं, यानी पूरे बॉडी के हर एक पार्ट तक पहुंचाती हैं, ठीक। ये जो आर्टरी होती है ये Blood को Heart से निकाल के पहुंचाती है, इसलिए वहाँ से जब तेज़ी से पंपिंग होती है, मतलब Heart में जब तेज़ी से पंपिंग होती है तो Blood यहाँ से निकलता है। इस वजह से यहाँ की जो वेसल्स होती है बहुत ही हार्डेस्ट स्ट्रक्चर होता है, मीन्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती है, मीन्स Blood इतनी तेज़ी से फ्लो करता है Heart से कि उसके प्रेशर को झेल पाना बहुत मुश्किल होता है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनी होती है, इनकी वॉल जो होती है बहुत स्ट्रॉन्ग होती है और थिक होती है, ठीक है। ये मस्कुलर वॉल से बने होते हैं और थिकर वॉल से बने होते हैं। Located deep side in skin, means जब आप लोग देखते हो अपने हैंड के स्किन पे ही देख लेना तो ऊपर ऊपर कुछ आप लोगों को Blood vessels दिखाई देती हैं, ठीक है। तो वो Blood vessels आर्टरीज़ की नहीं होती हैं, वो वेन्स की होती हैं, ठीक है। जो आर्टरीज़ की वेसल्स होती हैं वो आपकी स्किन के डीप इनसाइड, डीप साइड पे दिखाई, मतलब अंदर जाके होती हैं, क्योंकि उनमें प्रेशर इतना ज़्यादा होता है Blood का, अगर उस आर्टरी को वो ऊपर रख देंगे कि तो हल्का सा अगर बॉडी में कट लगा, मीन्स स्किन पे कट लगा, तो आर्टरी से अगर Blood निकलने लगा तो वो बहुत ही फ्लो के साथ निकलेगा। इसलिए आर्टरीज़ को हमेशा स्किन के नीचे साइड पे रखते हैं और ऊपर के साइड पे वेन्स को रखते हैं। वेन्स में थोड़ा सा Blood का जो प्रेशर होता है वो कम होता है, ठीक है, एज़ कंपेयर टू आर्टरीज, ठीक। तो ये हो गई आर्टरी। अब वेन कैसी होती है, तो vein carry blood back toward your heart, यानी पूरी बॉडी से Blood को लेकर वो वापस Heart तक जाती है, ठीक है। अब vein tube like elastic vessel होती है और थिन वॉल की बनी होती है, थिन होती है, मीन्स जो आर्टरी होती है उसकी वॉल जो होगी वो थिक होगी और वेन की वॉल थिन होती है। यहाँ पर देखो आर्टरी को कट सेक्शन बनाया गया है तो उसका वॉल बहुत ही मोटा रखा गया है, ठीक, और जो वेन का कट सेक्शन बनाया गया है उसका वॉल बहुत पतला रखा गया है। तो ये फ़र्क होता है दोनों की वॉल में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्रेशर Blood का कम होता है जबकि आर्टरीज में Blood का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। अब जो आर्टरी होती है वो Heart से Blood को टिश्यूज़ के पास ले जा रही थी, इसका मतलब उसके पास ऑक्सीजन वाला Blood होता है, यानी उस Blood को हम ऑक्सीजनेटेड Blood कहेंगे, ठीक है। अब जो Blood वेन बॉडी से लेकर वापस Heart तक जा रहा है वो डीऑक्सीजनेटेड Blood को लेके जाता है, ठीक है, बॉडी के हर एक पार्ट से। अब डीऑक्सीजनेटेड Blood कौन सा होता है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा प्रेजेंट होती है एज़ कंपेयर टू आर्टरी वाला, मतलब जो ऑक्सीजनेटेड है, ठीक है, क्योंकि वो टिश्यूज़ के पास से आ रहा है तो टिश्यूज़ को कार्बन डाइऑक्साइड दे देंगे और वापस वो Heart तक चला जाएगा, ठीक है। अभी हम मैकेनिज्म समझाएंगे तो आप समझ जाओगे, ठीक है। अब कैपिलरीज, कैपिलरीज क्या होती है, बिल्कुल नैरो थिन टाइनी वॉल की जो बनी हुई होती हैं और बिल्कुल छोटी छोटी सी होती हैं, ठीक है। ये क्या करती हैं, हर जगह पर जहाँ पर भी आर्टरी टिश्यू पे से कनेक्ट होती है, ठीक है। मतलब आर्टरी ने टिश्यू को Blood दिया, उसी जगह पर कई सारी कैपिलरीज के थ्रू वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो जाता है और वो कैपिलरी एक साइड से वेन से जुड़ती है, एक साइड से आर्टरी से जुड़ती है, ठीक है। आर्टरी से मान लो यहाँ पर जो ऑक्सीजन वाला Blood है वो जा रहा है और यहाँ से वो ऑक्सीजन टिश्यू टिश्यू में ट्रांसफ़र होता जा रहा है, वहीं से कार्बन डाइऑक्साइड कैपिलरी में आता जा रहा है और ये कैपिलरी वापस डीऑक्सीजनेटेड Blood को वेन को दे रही है, ठीक है। तो कैपिलरी बहुत इंपॉर्टेंट होती है और बहुत पतली पतली होती है, जिसकी वजह से कोई भी एक्स्ट्रा कंटेंट उसमें नहीं जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से ये हर एक टिश्यूज़ में पाए जाते हैं, आर्टरी हो या वेन हो या फिर कैपिलरीज हो, ठीक। तो अब हम समझ गए Blood की वेसल्स थ्री टाइप की होती है। एक वे आर्टरी होती है जिसमें ऑक्सीजनेटेड Blood ट्रांसफ़र होता है, थिक वॉल की होती है। एक वेन होती है जो थिन वॉल की होती है, इसमें डीऑक्सीजनेटेड Blood जाता है, और कैपिलरीज आर्टरी और वेन के बीच में गैसेस एक्सचेंज का वर्क करती है, ठीक है, थिन वॉल की होती है। तो अब हम सारी चीज़ें समझ गए, ठीक। अब देखो Heart, अब हम पढ़ेंगे Heart के बारे में। Blood के बारे में जान लिया हम लोगों ने, Blood vessels के बारे में जान लिया। अब एक वो मशीन देखेंगे जिसमें से Blood पंप किया जाता है, इसे ही हम कहते हैं Heart, ठीक। Heart कहाँ पर लोकेटेड होता है, सबसे पहले तो ये बात करते हैं। तो दोनों लंग के बीच में Heart का लोकेशन होता है। Heart हमेशा मस्कुलर ऑर्गन होता है और एक क्लिंज्ड फिस्ट के शेप का होता है। मीन्स आप इस तरह से क्लिंज्ड फिश बना, अपना फिस्ट बनाएंगे तो उसी शेप का बस Heart होता है, ठीक है, ठीक है। तो अब Heart का अगर डिवीज़न की बात करें, मतलब इसके स्ट्रक्चर की बात करें, तो ये फोर पार्ट में डिवाइड हो सकता है, मतलब फोर चैम्बर्स में डिवाइड हो सकता है। इस तरह से आप इसको ऐसे बीच से कट लगा लो, ठीक है। एक चैम्बर ये हो गया, एक चैम्बर ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, फोर चैम्बर हो गया। मीन्स आपको यहाँ पर बता दें हम, इस तरह से Heart को जब आपने फोर पार्ट में डिवाइड किया है तो फोर चैम्बर निकल के आते हैं, ठीक है। और टू साइड भी निकल के आते हैं। आप इसको बीच से ऐसे डिवाइड करो तो एक साइड हो गया आपका लेफ्ट और एक साइड हो गया राइट। अब लेफ्ट राइट आप कैसे, हमेशा बच्चे लेफ्ट और राइट में कंफ्यूज होते हैं, तो ध्यान ये रखना है आपको, जिस साइड पे आप अपना पेन होल्ड कर रहे हो मीन्स वो आपका राइट साइड है, और हमेशा आपके अपोजिट कॉपी में जब आप लिखते हो तो जो राइट साइड आपका होगा वो कॉपी में लेफ्ट साइड होगा, ठीक है, और जो लेफ्ट साइड होगा वो कॉपी में राइट साइड होगा। तो इस तरह से आप समझ गए, Heart का राइट साइड ये हो गया, लेफ्ट साइड ये हो गया, ठीक है। अब देखो फोर चैम्बर प्रेजेंट होते हैं इसमें। एक होता है एट्रियम, दूसरा होता है वेंट्रिकल, ठीक है, या ऑरिकल भी कहते हैं एट्रियम को, ठीक। तो ऑरिकल हमेशा ऊपर होते हैं, ठीक है, हमेशा ऑरिकल सबसे पहले यानी ऊपर आएंगे और वेंट्रिकल हमेशा नीचे आएंगे, ठीक। तो ऊपर वाले आर्टरी, ठीक है। अब जो राइट साइड पे आर्टरी प्रेजेंट है उसको राइट आर्टरी बोल दिया, और जो लेफ्ट साइड पे आर्टरी प्रेजेंट है उसको लेफ्ट आर्टरी बोल दिया, क्लियर। अब देखो नीचे हमने बताया वेंट्रिकल होते हैं, तो जो राइट साइड पे वेंट्रिकल प्रेजेंट है उसको राइट वेंट्रिकल बोल दिया, और जो लेफ्ट साइड पे वेंट्रिकल प्रेजेंट है उसको लेफ्ट वेंट्रिकल बोल दिया। मीन्स अगर अब हम अब हम देखें अपने Heart को, तो यहाँ पर एक चैम्बर ये हो गया, एक चैम्बर ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया, ठीक है। तो ये हो गया राइट ऑरिकल, क्योंकि राइट साइड इधर है, ठीक है, राइट ऑरिकल ऊपर होते हैं, तो इधर हो गया राइट लेफ्ट ऑरिकल, नीचे हो गया वेंट्रिकल, तो यहाँ पर राइट वेंट्रिकल और यहाँ पर लेफ्ट वेंट्रिकल। क्लियर? तो ये चैम्बर्स हम लोग को क्लियर हो गए। अब जो राइट और लेफ्ट साइड होते हैं उसके बीच में एक सेपरेशन वॉल होती है जिसको हम कहते हैं सेप्टम। यहाँ पर देखो जो दोनों वेंट्रिकल के बीच में सेपरेशन वॉल होती है ये थोड़ी थिक होती है, जबकि जो दोनों ऑरिकल के बीच में सेपरेशन वॉल होती है वो थोड़ी थिन होती है। तो ऊपर भी सेप्टम होता है, नीचे भी सेप्टम होता है। जो वेंट्रिकल को बीच को अलग करता है वो थोड़ा सा थिकर होता है और जो ऑरिकल को अलग कर रहा है वो थोड़ा थिन वॉल का होता है, ठीक है। तो इस स्ट्रक्चर को हम सेप्टम कहते हैं। तो हम Heart का स्ट्रक्चर तो समझ रहे हैं, ठीक, हम चैम्बर्स के बारे में समझ गए। अब हम लोग को जानना है कि Heart में वॉल्व कितने होते हैं। तो यहाँ पर देखो आप लोग इस तरह के, जब ऑरिकल से वेंट्रिकल पे जा रहे हैं तो एक दरवाज़ा है, ठीक, और इधर वाले ऑरिकल से वेंट्रिकल पे जा रहे हैं तो भी एक डोर लगा हुआ है। अब ये डोर क्या है, ठीक है, तो डोर ही ये वॉल्व होता है, लेकिन डोर से डिफरेंट होता है। वॉल्व और डोर में क्या डिफरेंस होता है, तो वॉल्व क्या करते हैं, सिर्फ वन साइड ही एंट्री के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मीन्स अगर यहाँ से Blood एक बार नीचे आ गया तो ये वॉल्व से वापस नहीं जा पाएगा। लेकिन डोर में क्या होता है, आप अंदर भी जा सकते हो, बाहर भी जा सकते हो, लेकिन यहाँ पर सिर्फ एक साइड ही फ्लो हो पाता है। वॉल्व हमेशा सिर्फ वन साइड फ्लो के लिए ही अलाउड करते हैं, ठीक है। तो ऑरिकल, ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में एक वॉल्व लगा होता है, यहाँ पर भी एक वॉल्व लगा है, यहाँ पर भी एक वॉल्व लगा है, ठीक है। इस वॉल्व को हम एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कहते हैं, ठीक है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कहते हैं। इसमें भी और भी स्ट्रक्चर है जो आप लोग हायर क्लासेस में पढ़ोगे। अभी सिक्स स्टैंडर्ड में आपको बस इतना ही बताया गया है, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व भी कहते हैं, ठीक है। अब इसमें अगर हम बता दें आपको तो जो लेफ्ट साइड का वॉल्व होता है वो ट्राइकस्पिड वॉल्व होता है, मतलब उसमें तीन डोर होते हैं इस तरह के, और जो राइट साइड पे वॉल्व होते हैं वो बाइकस्पिड वॉल्व होते हैं, यानी यहाँ पर देखो सिर्फ बीच से दो होल, मतलब दो डोर लगे हुए हैं, ठीक है। तो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड, तो बस आप लोग को इतना ही ध्यान रखना है, ज़्यादा आप लोग मत पढ़िए, सिर्फ अभी इतना ही पढ़िए और आगे फिर आप हायर क्लासेस में पढ़ना, ठीक है। तो ये हो गया वाल्व। अब देखो, अब हम थोड़ी सी मैकेनिज्म के बारे में बात कर लेते हैं Heart की, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो होता क्या है यहाँ पर, हम लोग क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, ये बात हम लोगों ने पढ़ी है इस चैप्टर पे, पहले चैप्टर पे, ठीक है। रेस्पिरेशन जब करते हैं तो लंग में क्या हो रहा होता है, ऑक्सीजन आ रहा होता है, ठीक है।
और ऑक्सीजन Blood में ट्रांसफ़र हो रहा होता है, Blood में ट्रांसफ़र हो गया। अब ये ऑक्सीजनेटेड Blood निकल के जाता है किसके पास, पहले तो वो जाता है Heart के पास, ऑक्सीजनेटेड ऑक्सीजन वाला Blood Heart के पास गया, ठीक है। यहाँ पर पंप कर दिया गया और इसी जगह से इस Blood को, ऑक्सीजनेटेड Blood को हर एक टिश्यूज़ के पास भेज दिया जाता है, ठीक है, चला गया वो है। अब हर एक टिश्यू में हो रही है अंदर की कुछ फंक्शनिंग, यानी मेटाबॉलिक फंक्शनिंग हो रही है, जिसकी वजह से वहाँ पर ऑक्सीजन का यूज़ हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है, ठीक है। अब वही कार्बन डाइऑक्साइड जो बनी हुई है, जो हमारे टिश्यूज़ के लिए टॉक्सिक हो जाएगी आगे, उस कार्बन डाइऑक्साइड को ये Blood लेके वापस चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ से वो ऑक्सीजन तो लेके आ रहा है, ऑक्सीजन उसने दे दिया टिश्यूज़ को, टिश्यू ने ऑक्सीजन यूज़ कर ली और बचा हुआ कार्बन डाइऑक्साइड उसने Blood को दे दिया कि भाई इसको ले जाओ। फिर Blood जो है यहाँ से जब निकलता है, बॉडी टिश्यू से जब निकलता है, तो वही जो Blood वेसल होती है वो वेन की होती है, ठीक है। और जो आ रही होती है ऑक्सीजनेटेड Blood लेके, वो कैसी होती है, वो आर्टरी होती है, ठीक है, आर्टरी होती है। अब वेन क्या कर रहा है, डीऑक्सीजनेटेड Blood लेके जा रहा है, पहले जाएगा वो Heart के पास लेके, डायरेक्ट वो लंग के पास ले नहीं जाता है, ठीक है, क्योंकि उतने प्रेशर नहीं बन पाएगा वहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर आया, पहले ऑरिकल के पास आता है, फिर वेंट्रिकल के पास गया। अब वेंट्रिकल उसको तेज़ी से पंप करता है तो वो पहुँच जाता है लंग के पास। अब लंग के पास भी फिर से एक्सचेंज हो रहा है, क्या एक्सचेंज हो रहा है, यहाँ पर प्रेजेंट है ऑक्सीजन, ठीक है, और वो ये वाला जो Blood है वो लेके जा रहा है सी ओ टू, तो सी ओ टू इसको दे देता है और ऑक्सीजन इसे ले लेता है। अब जैसे ही उसने ऑक्सीजन ले ली तो वो बन गया, वही Blood बन गया ऑक्सीजनेटेड Blood, जो आर्टरी के थ्रू फिर से वापस आ जाता है। क्लियर हो गई बात। अब एक चीज़ और जो कंफ्यूज करती है यहाँ पर, क्या चीज़, देखो, जो भी वेसल, जो भी वेसल Blood को लेके Heart के पास आ रही है, आ रही है, उसको हम हमेशा वेन कहते हैं, ठीक है। ये Blood, डीऑक्सीजनेटेड Blood जब Heart के पास आ रहा है उसको भी वेन कहेंगे, और जब लंग्स के पास से Blood आ रहा है Heart के पास, इसको भी वेन कहेंगे, ओके। और जो Blood, Blood के, जो Blood Heart के पास से जा रहा है, जा रहा है मीन्स देखो Heart से वो बॉडी के पास जा रहा है, ठीक है, तो इसको हम कहेंगे आर्टरी, आर्टरी के थ्रू जा रहा है, ठीक है। और यहाँ से Blood जा रहा है लंग्स के पास, तो इसको भी हम कह देंगे आर, सॉरी, हाँ, आर्टरी, ठीक है। तो हमने समझ लिया जो Blood लेके Heart के पास आते हैं वो वेन लेके आती है, और जो Blood लेके Heart से जाते हैं उसको आर्टरी कहते हैं, मीन्स आर्टरी के थ्रू जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ और होती है, जो वेसल Heart से निकल कर लंग को जाती है, ठीक है, या लंग से निकल कर Heart को आती है, ठीक है, तो मतलब जो वेसल लंग से कनेक्ट हो रही है उस वेसल को हम पल्मोनरी कहते हैं, पल्मोनरी, ठीक है, तो हम पूरा नाम क्या कहेंगे, पल्मोनरी आर्टरी, और इसको भी कहेंगे pulmonary, sorry pulmonary artery. Clear हो गया। तो हमें जब लंग से कनेक्ट होने वाली वेसल है उसमें आर्ट, पल्मोनरी यूज़ करना है, और जो Blood लेके आ रही है Heart के पास वो हमेशा वेन होती है, जो जा रही होती है वो हमेशा आर्टरी होती है। ठीक है, अब हम पढ़ें, अब हम आगे बढ़ते हैं Heart में, Heart से कनेक्टेड जो आर्टरी है और मतलब वेन्स है वो कौन-कौन सी हैं। ठीक है, उसको अभी हम पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑरिकल और वेंट्रिकल, दोनों में डिफरेंस क्या होता है। जो दो चैम्बर हमने बताए, ऑरिकल और वेंट्रिकल, ऑरिकल ऊपर होता है, वेंट्रिकल नीचे होता है, तो उन दोनों में डिफरेंस क्या होता है दोनों चैम्बर में। ठीक, तो ऑरिकल हमने बताया था ऊपर अपर साइड पे होता है, ठीक, वेंट्रिकल हमेशा लोअर साइड पे होता है। ऑरिकल स्मॉलर होता है as compare to ventricle, ventricle हमेशा लार्जर होता है। ठीक है, नीचे वाला लार्ज चैम्बर होता है। अब जो ऑरिकल से Blood, ऑरिकल क्या करता है, Blood को हमेशा रिसीव करने का काम करता है। हम लोगों ने अभी Heart देखा था तो उसमें क्या था, इस साइड से डीऑक्सीजनेटेड Blood इधर की आर्टरी के पास जा रहा था और इधर से लंग वाला Blood जो ऑक्सीजनेटेड था वो भी आर्टरी के पास आ रहा था। तो आर्टरी हमेशा Blood को रिसीव करने का काम करता है। ठीक है, और जो वेंट्रिकल है हमेशा Blood को भेजने का काम करती है। इधर जो वेंट्रिकल है वो Blood को बॉडी के पास भेज रहा है और इधर जो वेंट्रिकल है Blood को लंग के पास भेज रहा है। ठीक है, तो ये हमेशा Blood को भेजने का काम करता है। ठीक है, अब जो ऑरिकल है वो थिन मस्कुलर वॉल से बना होता है क्योंकि वहाँ पर प्रेशर कम होता है। ठीक है, जबकि वेंट्रिकल में प्रेशर ज़्यादा होता है, इसलिए वहाँ पर जो वॉल होती है वो बीच का जो हमने सेप्टम बताया था उसको भी देख लीजिए आप लोग, बहुत थिक मस्कुलर वॉल से बना होता है। ठीक है, तो ये दोनों चैम्बर्स में डिफरेंस हो गया। अब हम लोग बात करेंगे Blood vessels की जो कि Heart से कनेक्टेड होती हैं। ठीक, तो फोर टाइप की वेसल्स यहाँ पर वर्क करती हैं। एक होती है वेना केवा, दूसरी होती है पल्मोनरी वेन, तीसरी होती है पल्मोनरी आर्टरी, चौथी होती है एओर्टा। ठीक है, तो ये फोर वेसल्स होती हैं इंपॉर्टेंट जो Heart से कनेक्टेड होती हैं, Blood को ले जाने का और लाने का काम करती हैं। ठीक है, तो सबसे पहले वेना केवा। तो वेना केवा कहाँ पे होती है? तो वेना केवा क्या करती है, पूरी बॉडी से जितना भी डीऑक्सीजनेटेड Blood होता है उन सबको कलेक्ट करती है और कलेक्ट करके वो राइट ऑरिकल में खुलती है आके। ठीक है, पूरी बॉडी से जो Blood और डीऑक्सीजनेटेड Blood कलेक्ट होता है वो सब वेना केवा के थ्रू जाकर राइट ऑरिकल में कलेक्ट होता है। ठीक है, अब वेना केवा के, के पास इतना बड़ा काम है, मीन्स वो क्या कर रही है, बॉडी के अपर पार्ट से भी Blood ले रही है, नीचे वाले पार्ट से भी ले रही है, तो वो टू पार्ट में डिवाइड हो जाती है। एक होता है सुपीरियर वेना केवा, दूसरी होती है इंफीरियर वेना केवा। तो सुपीरियर वेना केवा बॉडी के ऊपर वाला, मतलब जो शोल्डर वाला पार्ट है, शोल्डर से हमारा हेड वाले पार्ट से Blood लेके वो जाती है ऑरिकल के पास। ठीक है, जो इंफीरियर वेना केवा है वो हमारे बॉडी के नीचे के पार्ट से सारा Blood लेके जाती है ऑरिकल पर। ठीक है, तो ये Blood लेके पहुंच गए। तो ये एक तो वेसल ये हो गई, कौन सी, वेना केवा।
ओके, ये दोनों ही राइट ऑरिकल में खुलती है, ये ध्यान रखना है। दूसरी होती है हमारी पल्मोनरी वेन। ये क्या करती है, bring oxygenated blood from right and left lung. ये क्या करती है, पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी हमने अभी बताया जो लंग से कनेक्ट होगी वो पल्मोनरी होगी, ठीक है। और वेन, वेन मतलब Blood को ले जाने का काम कर रही है, Blood को Heart के पास ले जाने का काम कर रही है, इसका मतलब वो पल्मोनरी वेन है, ठीक है। तो देखो एक बात हम बता दें आपको, इसको हम दो मिनट बाद पढ़ते हैं अभी। सबसे पहले इसके पहले हम बात करते हैं पल्मोनरी आर्टरी की, ठीक है। तो पल्मोनरी आर्टरी क्या करती है, पल्मोनरी आर्टरी यहाँ से निकलती है, पल्मोनरी है तो वो लंग के पास जाएगी, ठीक है। आर्टरी है तो Blood को ले जाने का काम करेगी, ठीक। राइट वेंट्रिकल से कनेक्ट होती है एक वेसल जो कि पल्मोनरी यानी दोनों लंग पर खुलती है, एक इधर से एक इधर से, ये दोनों लंग लगे हुए हैं, दोनों लंग्स पर खुलती है, ठीक है। अब ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये क्या करती है, डीऑक्सीजनेटेड Blood को लंग्स तक ले जाती है, ठीक है। वहाँ ले जाने का काम कौन करता है, पल्मोनरी आर्टरी, क्योंकि Blood को ले जाने वाला काम किसका होता है, आर्टरीज का, ठीक। लंग को ले जा रही है इसलिए पल्मोनरी। अब देखो पल्मोनरी वेन क्या कर रही है, लंग को, लंग से वापस ऑक्सीजनेटेड Blood को लेके आ रही है पल्मोनरी वेन, दोनों लंग से, ठीक है, दोनों लंग से लेके आ रही है तो दो बनी है यहाँ पर, और यहाँ पर भी देखो दोनों लंग के पास जा रही थी, दो बनी थी यहाँ पर, ठीक है। तो ध्यान रखना आप लोगों को, ठीक है। ब्राउन कलर का पल्मोनरी वेन है, ठीक है, ये ऑक्सीजनेटेड Blood को राइट लेफ्ट ऑरिकल के पास लेके आ रही है। अब देखो लेफ्ट ऑरिकल फुल हो गया ऑक्सीजनेटेड Blood से, उसने क्या किया, लेफ्ट वेंट्रिकल के पास पूरा Blood पहुंचा दिया, ठीक है। अब यहाँ जैसे ही Blood पहुंचता है, जैसे ही फुल होता है, तेज़ी से पंप करता है ये, ठीक है। और पंप करने के बाद कहाँ पहुंचाता है, एरोटा की वॉल से, मतलब एक एरोटा, एरोटा एक लेफ्ट वेंट्रिकल से कनेक्टेड वेसल होती है जो बॉडी के हर एक पार्ट में Blood को पंप करती है, ठीक है। अब इसको देखो बॉडी के हर एक पार्ट में जाना है तो इसकी भी कई ब्रांचेस होती हैं जिसके थ्रू ये अलग-अलग पार्ट में बॉडी में Blood को पहुंचाती हैं, ठीक है। ये इसको एक बड़ी जो आर्टरी होती है उसको एरोटा कहते हैं और इससे फिर छोटी-छोटी आर्टरीज कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। तो यहाँ से पूरा ऑक्सीजनेटेड Blood एरोटा में से होते हुए आर्टरी तक पहुँचता है, ठीक। तो ये फोर वेसल्स हैं, ये आप लोग को ध्यान करना, vein, vena cava, pulmonary artery, pulmonary vein, aorta, okay. तो अब हम समझ गए सारी वेसल्स के। अब देखो हम लोग जानेंगे Blood का सर्कुलेशन कैसे होता है Heart से, ठीक है। तो human heart double circulatory system पर वर्क करता है, ठीक है। मीन्स ह्यूमन Heart में दो तरह के Circulatory system पाए जाते हैं, एक होता है सिस्टेमिक सर्कुलेशन, दूसरा होता है पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है। पल्मोनरी का मतलब अभी हमने क्या बताया था, लंग से रिलेटेड, ठीक है। तो लंग से जब सर्कुलेशन लंग की तरफ होता है तो उसको कहते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन, और जब सिस्टेमिक यानी पूरी बॉडी में सिस्टम से होता है तो उसको कहते हैं सिस्टमे-, सिस्टेमिक सर्कुलेशन, ठीक है। तो यहाँ पर अब इसको यहाँ पर हम क्यों डबल Circulatory system क्यों कहते हैं ह्यूमन Heart को, क्योंकि यहाँ पर Blood का सर्कुलेशन टू टाइम एक ही कार्डियक साइकिल यानी पूरी एक कंप्लीट साइकिल में Blood के सॉरी, Heart की पूरी एक कंप्लीट साइकिल में टू टाइम सर्कुलेशन होता है Blood का, इसलिए इसको हम डबल Circulatory system कहते हैं। अब कैसे होता है सर्कुलेशन, ये देखो सिस्टेमिक सर्कुलेशन में क्या होता है, तो oxygenated blood flow from left ventricle to body part, ठीक, ऑक्सीजनेटेड Blood फ्लो करता है left ventricle to all body part. Means oxygenated blood कहाँ से आ रहा है हमारा, लंग से आ रहा है, ये हमारा लंग्स है, ठीक है। तो लंग से ऑक्सीजनेटेड Blood कहाँ आ रहा है, Heart के लेफ्ट ऑरिकल में आ रहा है। लेफ्ट ऑरिकल से होते हुए कहाँ चला गया, लेफ्ट वेंट्रिकल में चला गया। अब लेफ्ट वेंट्रिकल से होते हुए पूरी बॉडी पार्ट में वो जा रहा है, ठीक है, चला गया। अब वहाँ पे वो हर एक टिश्यू को ऑक्सीजन दे के गया, कार्बन डाइऑक्साइड वहाँ से रिसीव कर रहा है। यही वेसल, यही वेन बन के कार्बन डाइऑक्साइड इधर से निकल के आ रही है, कहाँ, हमारे, अ, राइट ऑरिकल में, ठीक है। अब देखो यहाँ से जब बॉडी में पूरा Blood पंप किया गया, मीन्स लंग से निकल कर वो Heart में पहुँचा, ठीक, उसको छोड़ दो। जब Blood Heart से निकलकर पूरी बॉडी में घूम के चक्कर लगा के वापस वो राइट ऑरिकल में पहुँच गया, यानी पूरी बॉडी का वो भ्रमण करके आ गया, तो उस पूरे सर्कुलेशन को हम कहेंगे systemic circulation. Okay, systemic circulation, ठीक है। एट that time, बिल्कुल इसी टाइम पे, जिस टाइम पे पूरी बॉडी में Blood सर्कुलेट हो रहा होता है, उसी टाइम पे पहले का डीऑक्सीजनेटेड Blood यहाँ से वेंट्री-, राइट वेंट्रिकल में जाता है और फिर वो लंग के पास पहुँच जाता है, ठीक है। उसी टाइम पे क्या होता है, जिस टाइम पे बॉडी में, अ, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ट्रांसफ़र मतलब एक्सचेंज हो रही होती है, उसी टाइम पे लंग पे भी ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सचेंज हो रही होती है, ठीक है। जस्ट उसी टाइम पे ये कार्बन डाइऑक्साइड इसको दे देता है, ऑक्सीजन लेके यही Blood वापस आ जाता है लेफ्ट ऑरिकल में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक बार खट से यहाँ पर पंप किया गया, बॉडी पे चला गया Blood, एक बार यहाँ पंप किया गया, वो लंग पे चला गया Blood. तो क्या हो रहा है, जब पूरे मतलब पूरा Heart एक बार पंपिंग करता है तो उसको हम कहते हैं एक कार्डियक साइकिल, मीन्स एक कंप्लीट साइकिल, ठीक है। और उसी एक साइकिल में एक बार बॉडी एक साइड से Blood को भेज रही है पूरी बॉडी में, और दूसरे साइड पे Heart भेज रहा है उसको लंग पे, ठीक। तो एक ही में दो Circulatory system काम कर रहे हैं। जब बॉडी में वर्क, Blood जा रहा है तो उसको कह रहे हैं हम सिस्टेमिक सर्कुलेशन, और जब लंग पर Blood जा रहा है, लंग से होते हुए वापस आ रहा है, तो उसको हम कहेंगे पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है। दो तरीके से सिस्टम सर्कुलेशन यहाँ पे वर्क करते हैं, एक सिस्टेमिक, दूसरा पल्मोनरी। तो ये हम लोग को क्लियर हो गया। एक बार फिर से मैकेनिज्म को समझते हैं हम लोग, ठीक है। तो क्या हो रहा होता है यहाँ पर आप लोग देखो, एक बार डीऑक्सीजनेटेड Blood यहाँ पर आ चुका है, राइट ऑरिकल में, राइट ऑरिकल में डीऑक्सीजनेटेड Blood आ गया है, ठीक है। अब वो नीचे गया वेंट्रिकल के पास, वेंट्रिकल ने उसको पंप किया, ठीक है, वेंट्रिकल ने उसको पंप किया, वो गया लंग्स के पास, लंग्स से होते हुए ऑक्सीजन लेते हुए वो वापस आ गया राइट ऑरिकल में। मीन्स एक राइट ऑरिकल से चला और लेफ्ट, लेफ्ट ऑरिकल में वो लंग्स से होते हुए वापस आ गया। इस पूरे, अ, जो जर्नी को हम कहते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन। मीन्स यहाँ से यहाँ तक पूरी जो जर्नी हो रही है उसको कहते हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है। उसी टाइम पे क्या हो रहा है, जो लेफ्ट वाला, अ, वेंट्रिकल है वो पंप कर रहा है Blood को कहाँ, पूरी बॉडी में भेज रहा है, ठीक है, पूरी बॉडी में Blood को भेज दिया। अब यहीं से वो बॉडी के टिश्यू में ट्रांसफ़र हो रही है ऑक्सीजन, और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकल के जा रही है कहाँ, Heart के राइट ऑरिकल में, ठीक है। तो ये वाला जो पूरा सर्कल बन के आ रहा है इसको हम कहेंगे सिस्टेमिक सर्कुलेशन, ठीक। ऊपर वाला सर्किल पल्मोनरी सर्कुलेशन, नीचे वाला circle systemic circulation. Means heart से निकलकर लंग से होते हुए वापस Heart तक आना, एक साइकिल ये हो गई, इसको हम कहेंगे पल्मोनरी सर्कुलेशन। और एक साइकिल वो जो Heart से Blood निकला और पूरी बॉडी से होकर वापस वो Heart पे आ गया, उस पूरे सर्किल को हम कहेंगे सिस्टेमिक सर्कुलेशन, ठीक है। तो दो सिस्टम, दो सर्कुलेशन वर्क करते हैं यहाँ पर, ठीक है, ओके। चलो अब Heart बीट क्या होती है, पल्सेस क्या होते हैं। देखो Heart बीट क्या होती है, अभी अभी हमने बताया कि क्या होता है, हमारा ये Blood वो है Heart है, ठीक है। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हुआ, मीन्स हमारे राइट ऑरिकल में कॉन्ट्रैक्शन हुआ, Blood पहुँच गया राइट वेंट्रिकल में, ठीक है। राइट वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन हुआ, Blood पहुँच गया लंग में, ठीक। लंग से Blood जब वापस आया तो वो कहाँ गया, लेफ्ट ऑरिकल में। लेफ्ट ऑरिकल में कॉन्ट्रैक्शन हुआ तो वो पहुँच गया लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल में कॉन्ट्रैक्शन हुआ तो वो पहुँच गया कहाँ पे, बॉडी में। अब देखो एक बार ये कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है, एक बार ये कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है, एक बार ये कर रहा है, एक बार ये कर रहा है, ठीक है। तो ये लोग जब कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद क्या होता है, इधर से कॉन्ट्रैक्शन हुआ, पूरा Blood इधर आ गया, तो Blood इधर आ रहा है, जब जब Blood आता है तो बीच में लगे होते हैं वॉल्व, ये जब वॉल्व के नीचे पूरा Blood चला गया, देखो वॉल्व ऐसे खुले जब Blood जा रहा है, और जैसे ही वॉल्व पूरा Blood नीचे आ गया, वॉल्व ऐसे ठक से बंद हो जाते हैं, ठक, ठीक। तो ये जो ठक की आवाज़ आती है इसी को कहते हैं Heart बीट, इसी को कहते हैं हम Heart बीट, ठीक है। यानी हमारा Heart कॉन्ट्रैक्शन की वजह से बीट करता है, इसको कहते हैं Heart बीट। और लगभग आप लोग समझो एक मिनट में हमारा Heart कितनी बार Blood को सर्कुलेट करता है, तो 72 टाइम ये ठक की आवाज़ आती है, जिसको हम कहते हैं Heart बीट। मीन 72 टाइम्स हमारा Heart कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स होता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स होता है, ठीक है। अब ये पल्सेस क्या होती हैं, तो हार्ट बीट यानी हार्ट रेट और पल्स रेट सेम होते हैं। मीन्स जितनी बार क्या होगा, जितनी बार हार्ट बीट होगी उतनी बार Blood पंप, पंप करेगा, Blood पंप करेगा और कहाँ आएगा, आर्टरीज में आएगा, ठीक है। तो arteries has elastic muscular wall, arteries की जो वॉल होती है बहुत ही मस्कुलर इलास्टिक होती है। वहाँ पर जब तेज़ी से प्रेशर के साथ Blood पंप करता है तो वहाँ पर क्या होता है, एक तरह का, अ, कुछ महसूस होता है, वहाँ पर एक मोशन महसूस होता है। उसको आप अपने बॉडी में कुछ स्किन के नीचे, कुछ आर्टरीज स्किन के जस्ट नीचे लगी होती हैं, वहाँ पर आप उसको महसूस कर सकते हो। जैसे कि हाथ में अपने देखो, इस साइड पे हाथ अपने पकड़ो, हाथ आपने लिया और अपने इस साइड पे जब आप इसको इस साइड पे अपने अंगूठे के नीचे वाले साइड पे यहाँ पर आप हाथ रख के दो, दो फिंगर रख के देखो तो यहाँ पर आपको कुछ, कुछ आप लोगों को ब्लिंक करता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। आप अभी रख के देखो, बिल्कुल हल्के से वो ब्लिंक करता हुआ दिखाई देगा। तो ये क्या है, पल्स फील कर रहे हो आप, मीन्स Blood सर्कुलेशन जितनी बार हो रहा है उतनी बार आप पल्स फील करोगे, ठीक है। ये भी इक्वल होता है हार्ट बीट के, जितनी बार हार्ट बीट होती है उतनी बार Blood सर्कुलेट करता है और उतनी ही पल्सेज होती है। मीन्स 72 हार्ट बीट है तो 72 पल्सेज ही आप काउंट करोगे, ठीक है। तो ये होती है हार्ट बीट और पल्सेस, क्लियर हो गया। अब, अब देखो स्टेथोस्कोप क्या होता है। ये इंस्ट्रूमेंट आप लोगों ने डॉक्टर्स के पास देखा होगा, वो लोग अपने ईयर पे ऐसे लगाते हैं हेडफोन की तरह और फिर गले में लटका के इस पोर्शन को वो आपके चेस्ट पे लगाते हैं, ठीक है। तो वो देख रहे होते हैं, आपकी हार्ट बीट चेक कर रहे होते हैं वो कि कितनी तेज़ी से जा रही है, कितनी धीमे से जा रही है। तो इस हिसाब से वो समझ जाते हैं कि आपको फीवर है या फिर कोई प्रॉब्लम है, कौन सी बीमारी है, जो, जो भी चीज़ें होती हैं आपको वो चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो ये स्टेथोस्कोप होता है, इसी से हार्ट बीट डॉक्टर्स चेक करते हैं, पता लगाते हैं। इसमें देखो 2 ईयर पीसेज होते हैं जो दोनों ईयर में कनेक्टेड होते हैं। ये फ्लेक्सिबल मेटल ट्यूब होती है जो पूरी यहाँ से पूरी, उम, बंद होती है एक रबर ट्यूब से, और यहाँ पर आती है वो डायफ्राम में खुलती है। ये एरिया जो आगे का होता है ये डायफ्राम होता है, जो आपके, अ, जो हार्ट बीट होता है उसको, उसकी आवाज़ को वो ईयर तक सुनाता है, कनेक्ट करता है, ठीक है। तो ये होता है स्टेथोस्कोप। ओके, अब देखो Blood pressure क्या होता है, व्हाट इज़ Blood pressure. तो देखा होगा आप लोगों ने डॉक्टर के यहाँ कभी-कभी इस तरह की एक मशीन होती है, ठीक है, जिसको हम कहते हैं स्फैग्मो मोनोमीटर, स्फैग्मो मोनोमीटर, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से एक स्टेप जैसी होती है, उसको अच्छे से टाइट करके लगा दी जाती है और उसके बाद फिर एक यहाँ पर पंपिंग के लिए एक सामान होता है, ठीक। यहाँ पर आप देखो एक सामान होता है, सॉरी इसमें तो नहीं दे रखा है, चलो कोई बात नहीं। एक पंपिंग के लिए वैक्यूम जैसा होता है, इस तरह से आप उसको देखे होगे, इस तरह से पंप करते हैं वो लोग, इतना ज़्यादा पंप करते हैं कि बिल्कुल हाई लेवल पर 200 तक पहुंचा देते हैं, उसके बाद नीचे नीचे गिराते रहते हैं, ठीक है। उससे यहाँ पर एक मेजरमेंट दे रखा, दे दिया होता है जिसमें बताता है आपका Blood pressure, ठीक है। ये Blood कित-, कितनी हाई लेवल पे प्रेशर दे रहा है, कितना लो लेवल पे प्रेशर दे रहा है, ठीक है। तो वो यहाँ पर आप देखो 120 से 80 एम एम एच डी का प्रेशर होता है, जो एक नॉर्मल ह्यूमंस में दिखता है, ठीक है, हेल्दी ह्यूमंस में, ठीक। लेकिन अगर वही हाइपर हो जाए, बहुत ज़्यादा हो जाए, अगर थोड़ा बहुत आगे पीछे मान लो 120 का 130 हो गया है तो उससे कोई दिक्कत नहीं होने वाली, वो अच्छी चीज़ है, ठीक है, Blood pressure. लेकिन अगर हाइपर टेंशन हुआ है यानी Blood pressure हाई हो जाता है तो उस टाइम पे वो 150 से 90 एम एम एच तक पहुँच सकता है। और अगर हाइपर की जगह वो लो हो गया, Blood pressure लो हो रहा है, हाइपर हाइपोटेंशन हो रहा है, तो उसको हम कहते हैं 100 से वो 60 भी हो सकता है, ठीक है। तो इतना लेस हो जाता है, तो इसके लिए कुछ ना कुछ ट्रीटमेंट लेना पड़ता है। तो जब हाई Blood pressure होता है तो उसको कहते हैं हाइपरटेंशन, और जब लो Blood pressure होता है तो उसको कहेंगे हाइपोटेंशन। ओके, तो ये होता है Blood pressure. अब Blood group क्या होता है, तो देखो आप लोग सुनते होंगे Blood group ए है इनका, Blood group बी है उसका, Blood group ए बी है, ओ है, <coughs> ठीक। तो डिफरेंट डिफरेंट Blood group होते हैं, अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक नेचर के होते हैं। अब क्यों इनका नाम रखा जाता है, तो सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे लैंडस्टीनर, 1900 पे इन्होंने आइडेंटिफाई कर दिया था टाइप ऑफ Blood को। उन्होंने बता दिया था 4 टाइप के Blood होते हैं। अब ये इनका टाइप क्यों अलग-अलग है, क्योंकि इनमें एक प्रोटीन पाई जाती है, वो होती है एंटीजन प्रोटीन, ठीक है। और हर एक हीमो सॉरी हर एक आरबीसी के सरफेस पर ये प्रोटीन लगी होती है, ठीक है। ये प्रोटीन दो टाइप की होती है एंटीजन, एक एंटीजन ए होता है, एक एंटीजन बी होता है, ठीक है। तो किसी किसी Blood group, जो Blood group ए वाले होते हैं स्पेशली, उनमें एंटीजन ए पाया जाता है, ठीक। जो Blood group बी वाले होते हैं उनमें एंटीजन इस तरह को देखो राउंड शेप है यहाँ पर, उसमें एंटीजन बी पाया जाता है। और जिसमें जो Blood ए बी ग्रुप वाले हैं उनमें दोनों टाइप के एंटीजन यानी ए बी एंटीजन पाया जाता है और बी भी पाया जाता है, ठीक है। और जो Blood group ओ वाला है उसमें कोई एंटीजन नहीं पाया जाता, ना तो ए और ना ही बी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ए वाले में ए एंटीजन, बी वाले में बी एंटीजन, ए बी वाले में ए बी एंटीजन और ओ वाले में ओ एंटीजन। इस तरह से 4 ग्रुप हो गए, blood group A, blood group B, blood group A B और Blood group ओ, ठीक है। अब जो यूनिवर्सल डोनर होता है, यूनिवर्सल डोनर क्या है, यानी ऐसे Blood group वाला इंसान जो हर किसी को Blood दे सकता है। कभी किसी को इंजरी हो जाए तो Blood group ओ वाला इंसान से हर आदमी Blood रिसीव कर सकता है, ले सकता है, ठीक है। क्यों ले सकता है? क्योंकि उसके पास कोई एंटीजन नहीं होता, ना ही ए होता है ना ही बी होता है। अब जब ए और बी दोनों नहीं होता है इसके पास, तो ये किसी से भी फाइट करने का काम नहीं करेगा। मीन्स अगर ए वाला Blood group ए वाला Blood group बी वाले को दे दिया गया, तो क्या हो गया, इनके पास एंटीजन ए है और इसके पास एंटीजन बी है, दोनों क्या करेंगे, फाइट कर लेंगे, ठीक है। तो इन दोनों को साथ में नहीं रखते। अगर किसी के पास Blood group ए बी है तो वो क्या करेगा, ए से भी ले सकता है, क्योंकि उसके पास तो दोनों एंटीजन है, दोनों फ्रेंड है, ठीक। तो वो ए से भी ले सकता है और बी से भी ले सकता है और ओ से भी ले सकता है, क्योंकि ओ के पास कुछ नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक। तो वहाँ पर जो ए बी एंटीजन होता है, sorry A B and blood group होता है, उसको यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहते हैं, यानी वो हर किसी से Blood को ले सकता है। और Blood group ओ वाले को यूनिवर्सल डोनर कहते हैं, क्योंकि वो हर किसी को Blood दे सकता है, लेकिन ओ के सिवा किसी से नहीं ले सकता। ओके, तो ये चीज़ हमें ध्यान रखनी है। मीन्स आप समझ लो, अगर एंटीजन ए है, सॉरी, अगर एंटीजन ए प्रेजेंट है वो बी के साथ नहीं रह सकता अगर दूसरा आया है, ठीक। जो ए बी में एंटीजन ए बी है वो दोनों तो रहेंगे साथ में, लेकिन ए वाले के साथ बी एंटीजन और बी वाले के साथ ए एंटीजन कभी नहीं रह सकते, ठीक है, वो क्लॉटिंग कर जाएंगे। तो ये होता है Blood group. आगे और भी चीज़ें इसमें हैं, वो आप लोग आगे पढ़ोगे हायर क्लासेस में, लेकिन अभी आपको इतना ही पढ़ना, ठीक है। अब Blood डोनेशन और Blood bank, ये क्या चीज़ है। Blood डोनेशन का मतलब डोनेट करना, मतलब देना, जिसने मीन्स कभी-कभी क्या होता है भाई, किसी को ज़रूरत है, डॉक्टर के यहाँ कोई एडमिट है, उसके पास Blood नहीं है, उसको ज़रूरत है, इंजरी हुई है उसको, तो दूसरा आदमी जाके उसको Blood देता है। तो जो आदमी उसको Blood देता है वो क्या है, Blood डोनेटर है, ठीक है, वो डोनेट कर रहा है, ठीक है, डोनर है, ठीक। एक तो इस केस में भी Blood डोनेट किया जाता है और दूसरा इस केस में भी Blood डोनेट किया जाता है कि लोग ऐसी समाज सेवा के लिए क्या कर रहे हैं, Blood को डोनेट करते हैं स्वयं खुद की इच्छा से, ठीक है, Blood डोनेट कर देते हैं। जो Blood bank एक जगह होती है, एक बैंक होता है, जिस तरह से पैसों का बैंक होता है वैसे Blood का भी बैंक होता है। वहाँ पर लोग जब Blood डोनेट करते हैं तो उसमें पैकेट में डाल के लिख देते हैं Blood ये ए ग्रुप का है, ये बी ग्रुप का है, तो इस तरह से Blood पैकेट में भर भर के वहाँ पर सेफ रखे जाते हैं, ठीक है, तो उसको Blood bank कहते हैं। तो कुछ जो मतलब देना चाहते हैं स्वेच्छा से, वो Blood को डोनेट करते हैं और वो blood bed blood sorry Blood bank में स्टोर किया जाता है, ठीक। जब कभी किसी को इंजरी हुई तो वहाँ Blood bank से लेकर उसको यूज़ में लाया जा सकता है, ठीक है। तो ये होता है Blood डोनर और उसका Blood bank, ठीक। अब देखो नॉर्मली अगर जब Blood लेते हैं, डॉक्टर के पास कोई गया कि हमें Blood डोनेट करना है, तो वो पहले तो देखेंगे उस इंसान को, चेक करेंगे कि वो हेल्दी है कि नहीं है, उसको कोई डिजीज़ तो नहीं है, कोई दिक्कत तो नहीं है, या फिर उसको Blood डोनेट अगर उसने किया, मान लो वो बेहोश हो गया या उसको कुछ कुछ भी प्रॉब्लम आ गई, तो ऐसा कुछ तो नहीं है। सारा कुछ चेक करने के बाद जब वो हेल्दी इंसान होता है तब उससे Blood को डोनेट मतलब लिया जाता है, ठीक। और लेने में भी सिर्फ two sorry four twenty M L ही Blood एक बार में उससे ले सकते हैं, इससे ज़्यादा Blood लेंगे तो उस इंसान को दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो ये Blood डोनेशन का वर्क होता है।
अब कीप दी Heart हेल्दी, अपने Heart को हेल्दी कैसे रखा जा सकता है कि उसको कोई दिक्कत ना हो, कोई डिजीज़ ना हो जाए। तो Heart को हेल्दी रखने के लिए सबसे अच्छा होता है आप एक्सरसाइज करो, हेल्दी फूड लो, फास्ट फूड है, स्वीट्स है, उसको ज़्यादातर अवॉइड करो, ठीक। एक बैलेंस डाइट लेनी चाहिए, अपना वेट बैलेंस रखना चाहिए। आप बहुत ज़्यादा मोटे होते जा रहे हो तो एक्सरसाइज करो, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ करो, जिससे आपका Heart बहुत जल्दी बहुत जल्दी रिकवरी कर लेगा, बहुत अच्छा होगा, ठीक है। और एक्टिव रहना है, खुश रहना है, ठीक है, यही आपके हेल्दी Heart के तरीके हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। अगर कोई टॉपिक रह गया हो, मिसिंग है, तो आप बताइए, उसको भी हम कंप्लीट कराएंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.